तो सारे सुजावों को ध्यान में रखते विए ये तै किया गया है कि भारत में लॉकडाउन को अब तीन मैं तक और बढ़ाना पड़ेगा याने तीन मैं तक हम सभी को हर देश्वासी को लॉकडाउन में ही रहना हुगा इस दोरान हमें अनुशासन का उसी तरह पालन करना है जैसे हम करते आ रहे हैं मेरी सभी देश्वासियों से ये प्रार्तना है कि अब कोरोना को हमें किसी भी किमत पर नए एक शेत्रों में फैलने नहीं देना है स्थानिय स्थर पर अब एक भी मरीज बढ़ता है तो ये हमारे लिए चिन्ता का विशे होना चाहिए कहीं पर भी कोरोना से एक भी मरीज की दुखद मुत्य होती है तो हमारी चिन्ता और बढ़नी चाहिए और इसलिए हमें होट स्पोर्ट को इंगित करके पहले से भी ज़्यादा बहुत ज़्यादा सतकता बरतनी ही होगी जिन स्थानों के होट स्पोर्ट में बदलने की आशंका है उस पर भी हमें कड़ी नजर रखनी होगी कठोर कदम उठाने होंगे नए होट स्पोर्ट का बनना हमारे परिश्रम और हमारी तपस्या को और चुनोती देगा नए संकट पैदा करेगा इसलिए अगले एक सप्ता में कोरोना के खिलाप लड़ाई में कठोरता और जादा बढ़ाई जाएगी बीस एप्रिल तक हर कस्बे हर थाने हर जिले हर राज को बड़ी बारी किसे परखा जाएगा बहां लोकडाउन का कितना पालन हो रहा है उस खेत्र ने कोरोना से खुद को कितना बचाया है इसका मुल्यांकर लगातार किया जाएगा जो खेत्र इस अगनी परिक्षा में सफल होंगे जो अपने अहां होट स्पोर्ट नहीं बढ़ने देंगे और जिनके होट स्पोर्ट में बदलने की आशंका भी कम होगी वहां पर बीस अप्रिल से कुछ जरूरी गतिविद्यों की अनुमती छुट्छाट दी जा सकती है लेकिन याद रखिए ये अनुमती सवशर्ट होगी बहार निकलने के नियम बहुत सकत होंगे लॉकडाउन के नियम अगर तूरते हैं और करोना का पैर हमारे इलागे में पढ़ता है तो सारी अनुमती तुरंट वापिस ले ली जाएगी और इसलिए न खुद कोई लापरवाही करनी है और नहीं किसी और को लापरवाही करने देना है मेरे देश्वासियों कल इस बारे में सरकार की तरफ से एक विस्तुरुत गाइडलाइन जारी की जाएगी साथ्यों बीस अप्रिल से चीनित खेत्रों में इस सिमीत छूट का प्रावधाम हमारे गरीब भाई बेहनों की आजी विका को धान में रखते हुए किया गया है जो रोज कमाते हैं रोज की कमाई से अपनी जरुरते पूरी करते हैं वही मेरा एक ब्रहत परिवार है मेरी सर्वोच प्राथ्विकताओं में एक इनके जीवन में आई मुश्किल को कम करना है प्रदान मंत्री गरीब पल्यान योजना के माध्यम से सरकार ने उनकी मदद करने का हर संभव प्रयास किया है अब नई गैडलाइन्स बनाते समय भी उनके हीतों का पूरा ध्यान रखा गया है इस समय रभी फसल की कटाई का काम भी जारी है केंद्र सरकार और राज सरकारे मिलकर प्रयास कर रही है कि किसानों को कम से कम दिक्कत हो साथियों देश में दवा से लेकर के राशन तक परियाप्त भंडार है सप्लाई चेन की बाधाएं लगातार दूर की जा रही है हेल्थ इंफस्टेक्टर के मोर्चे पर भी हम तेजी से आगे बढ़ रहे हैं सकता में जो है झाल सब्सक्रेण